भैया शादी से पहले बच्चा, बड़ी गड़बड़ बात है। तो उस कंडीशन में डॉक्टर्स है ना, नियम कानून उसको अलाउ करते हैं कि आप प्रेग्ने-, आप MTP करवा सकते हैं। अब लड़का है तो मोस्ट welcome, लड़की है तो भैया तुम्हारे लिए welcome तो ना बोलेंगे, है ना। उसको क्या कर दिया गया, अवॉइड कर दिया जाता था, जिसकी वजह से मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम, लड़कियों की संख्या तो कम ही होने लगी थी, है ना। तो उस सिचुएशन में क्या किया गया, सरकार ने इसको भी बैन कर दिया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MTP के बारे में। MTP के बारे में पूरा डिटेल में समझेंगे कि ये क्या होता है, कब कराना चाहिए, कैसे होता है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ध्यान दीजिएगा, MTP का फुल फॉर्म होता है मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, मतलब कि प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर देना। अब ध्यान से समझिए, actually what is the meaning of MTP. Full form समझ लिया, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। अब इसका मतलब ये होता है Induced abortion. कहने का मतलब ये हुआ कि बच्चा नौ महीने तक है ना गर्भ में पलता है, बच्चेदानी के अंदर नौ महीने तक रहता है, ठीक ना। और नौ महीने के बाद वो उसका एक नेचुरली डिलीवरी होता है, ठीक ना। लेकिन कुछ सिचुएशन ऐसा होता है जिसमें नौ महीना से पहले बच्चे को आर्टिफिशियल तरीके से डॉक्टर्स या है ना, मतलब आर्टिफिशियल तरीके से बाहर निकाल दिया जाएगा, उसको बर्थ आर्टिफिशियल तरीके से करवाया जाएगा, तो उस सिचुएशन को हम लोग कहते हैं MTP, medical termination of pregnancy, that is induced abortion. मतलब एबॉर्ट्स करवा दिया गया, गर्भपात करवा दिया, है ना, मतलब बच्चे को गिरा दिया, ये चीज़ होता है MTP का मतलब। ध्यान रखिएगा, MTP से जनसंख्या कंट्रोल होता है, है ना, पॉपुलेशन कंट्रोल होता है। एक और चीज़ समझिए कि लगभग हर साल लगभग साढ़े चार से पाँच करोड़ MTP हो जाता है, है ना। साढ़े चार से पाँच करोड़ MTP हर साल पूरे वर्ल्ड वाइड होता है, इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। इसका मतलब ये हुआ है ना, इसको आसान शब्दों में समझे तो मतलब हर एक पाँच कॉन्सिप्ड प्रेगनेंसी में से एक प्रेगनेंसी ऐसा होगा जो टर्मिनेट कर दिया जाएगा। मतलब प्रेगनेंसी ठहरा, कुछ दिन तक रहा, लेकिन है ना उस मतलब उस मदर फादर नहीं चाहा उस बच्चे को रखना और उसको टर्मिनेट करवा दिया गया। अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर इसका अलग अलग रूल है। कुछ कंट्रीज़ में ये तो रेगुलर है, मतलब ये होता है, लेकिन कुछ कंट्रीज़ ऐसा है जिसमें रेस्ट्रिक्टली मना है कि आप ऐसा करवा ही नहीं सकते, है ना। पहले MTP का मतलब समझ में आ गया, Induced abortion, मतलब नौ महीना से पहले है ना बच्चे को गिरा देना, मतलब बच्चे को अनवांटेड बच्चे को हटा देना, MTP कहलाता है। तो कुछ कंट्रीज़ के अंदर काफ़ी रेस्ट्रिक्शन है, कुछ कंट्रीज़ के अंदर मतलब एक नियम कानून है कि आप इतना एलिजिबल है तभी करवा सकते हैं, नहीं तो ऐसा मतलब ऐसा सब कुछ थोड़ी ना कि आया और MTP चेक करवाना है बस हो गया ख़त्म काम, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं होता है। तो कुछ कंट्रीज़ के अंदर नियम कानून भी बना हुआ है। जैसे इंडिया की बात करें तो इंडिया में इसका काफ़ी ज़्यादा मिसयूज़ हुआ है ना। 1971 से पहले, 1971 से पहले इसका काफ़ी ज़्यादा मिसयूज़ किया गया MTP का भारत के अंदर, जिसकी वजह से भारत सरकार एक्शन में आए और उन्होंने एक कानून बना दिया कि अब वही करवाएगा MTP जो इसके लिए एलिजिबल होगा, मतलब योग्य व्यक्ति ही करवा सकता है, है ना। उसके लिए भी कुछ है ना शर्त रखा गया, रेस्ट्रिक्ट शर्त, मतलब कि ऐसा ऐसा सिचुएशन होने पर ही आप करवा सकते हैं। अब ऐसा सिचुएशन का मतलब कैसा हुआ, जैसे for example casual unprotected intercourse, मतलब कि वो प्रोटेक्शन का इस्तेमाल नहीं किया और वो इंटरकोर्स में शामिल हो गया, that means coitus में इन्वॉल्व था बट प्रोटेक्शन का इस्तेमाल नहीं किया, गलती से हो गया, तो उस कंडीशन है ना, एक तो वो कंडीशन होता है। दूसरा सिचुएशन ऐसा होता है कि failure of the contraceptives, contraceptive का इस्तेमाल कर रहा था वो, है ना, उसे चाइल्ड नहीं चाहिए था, कॉन्ट्रासेप्टिव का इस्तेमाल भी कर रहा था बट सिचुएशन कुछ ऐसा हो गया कि वो फेल हो गया, है ना, तो वैसा सिचुएशन हो सकता है। तीसरा अलग सिचुएशन ऐसा हो सकता है जैसे रेप के केस में, है ना। अब रेप कोई जानबूझ के थोड़ी ना करवा, मतलब कि उस सिचुएशन के अंदर भी है ना मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी करवाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों को। भारत सरकार ने 1971 में MTP को कानूनी तौर पर, तौर पर मतलब एक कानून, नियम कानून बना दिया उसका। नॉर्मल कंडीशन में हर व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति MTP नहीं करवा सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। MTP का मतलब Induced abortion. अब बच्चे को पलने में 9 महीना लगता है, उससे पहले इसको इंड्यूस्ड अबॉर्ट करवा दिया। तो ध्यान देखिए तो एक तरह से ऐसा ही हुआ ना कि बच्चे को मतलब वो भी तो एक लाइफ था, उसमें भी तो एक ज़िंदगी था ना, वो भी ज़िंदगी बाहर आने वाला था, लेकिन हमने उसको बाहर आने से पहले ही उसका दरवाज़ा बंद कर दिया कि भैया तुम है ना दुनिया से यहीं से चले जाओ, तुम्हारा यहीं पर ख़त्म होता है। तो इस सब चीज़ को सोचते हुए है ना, बहुत सारे देशों में जैसे कि emotional, social, ethical, religious issue को देखते हुए है ना इस चीज़ को बैन कर दिया जाता है, ठीक ना। तो ये चीज़ समझिएगा, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी की बात कर रहे हैं। तो कुछ अभी सिचुएशन बताए थे कि कॉन्ट्रासेप्टिव के फेलियर होने के कारण, कैजुअल अनप्रोटेक्टेड सेक्स, इसका मतलब ये हुआ, कैजुअल अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स का मतलब ये हुआ कि for example let us consider हम लोगों के समाज के अंदर जो अनमैरिड लेडी है कोई, है ना, अगर उसको प्रेगनेंसी कंसीव्ड हो गया, whatever be the situation, no problem, उस कंडीशन में अगर वो सिचुएशन हो जाता है, है ना, कि उसके पेट में बच्चा आ गया, तो बताइए सामाजिक तौर पर वो तो मेंटली काफ़ी डिस्टर्ब हो जाएगी कि भैया शादी से पहले बच्चा, बड़ी गड़बड़ बात है। तो उस कंडीशन में डॉक्टर्स है ना, नियम कानून उसको अलाउ करते हैं कि आप प्रेगने-, आप MTP करवा सकते हैं। एक और चीज़ को समझिए, फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक ही MTP सेफ होता है। मतलब समझिए 9 महीना तक टोटल बच्चा पेट में डेवलप होगा बच्चेदानी के अंदर। 9 महीने तक में, 9 महीना का जो पहला 3 महीना होगा, first third month, first 3 month, इसको हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहेंगे। बीच का 3 महीना को सेकेंड ट्राइमेस्टर कहा जाता है और लास्ट के 3 महीना को थर्ड ट्राइमेस्टर कहा जाता है। तो MTP सेफ होता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर ही। अब अंदर में जितना पॉसिबल हो सके। आप सभी को पता होगा सप्ताह में 30 दिन होते हैं अप्रॉक्सीमेट, सॉरी सॉरी गलती गलती गलती, महीना में 30 दिन होते हैं, अप्रॉक्सीमेट 4 सप्ताह की बात कर सकते हैं। तो 3 महीना में लगभग 4 या 12 सप्ताह हो जाएंगे। तो 12 वीक के अंदर अगर MTP करवा लिया तो सेफ है, और 12 वीक से अगर ज़्यादा होता है, सेकेंड ट्राइमेस्टर में पहुंच गया तो भैया ये रिस्की हो जाएगा। बच्चे के लिए तो प्रॉब्लम है ही, और मदर मतलब कि वो लेडी के लिए भी प्रॉब्लम हो जाएगा, वो मे बी फेटल भी हो सकता है अगर उसको चुपके चुपा मतलब छुपके छुपके मतलब MTP करवाया जाए तो डॉक्टर अगर एक्सपर्ट ना हो तो ध्यान रखिएगा उस कंडीशन में उस मदर की भी डेथ हो सकती है। इसीलिए MTP से बच के रहना है, MTP करवाना ज़रूरी नहीं होता है। क्लियर हुआ बात? हाँ, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब हम आगे बात करते हैं कि पहले एक चीज़ हमने आपको बता दिया कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक ही सेफ रहता है, ओके, हाँ, और ये जब भी होगा तो इसके पीछे नियम कानून रहता है। तो MTP यहीं पे ख़त्म होता है और MTP के बारे में जो भी नॉलेज था हमने आपको बताया। अब हम एक दूसरा टॉपिक पर बात करते हैं। एक टॉपिक होता है Amniocentesis, मतलब बच्चे का लिंग निर्धारण। एक्चुअली इस चीज़ को डिस्कवरी Amniocentesis, Amniocentesis इस चीज़ की डिस्कवरी इसलिए की गई थी आ, क्योंकि बच्चे के अंदर पेट में जो बच्चा है उसके अंदर अगर कोई डिसऑर्डर्स है, मतलब कोई बीमारी है जो जन्म लेने के बाद अगर पूरा लाइफ में वो बीमारी से ग्रसित रहेगा, है ना, तो वो सब बीमारी क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है ना, जेनेटिक डिसऑर्डर को पता करने के लिए किया गया था। लेकिन अफसोस भारत वाला या अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर क्या किया गया है ना, इसका काफ़ी ज़्यादा मिसयूज़ किया गया। मतलब है ना, बच्चे को टेस्ट करवा लिया गया कि लड़का है कि लड़की अंदर में। अब लड़का है तो मोस्ट welcome, लड़की है तो भैया तुम्हारे लिए welcome तो ना बोलेंगे, है ना। उसको क्या कर दिया गया, अवॉइड कर दिया जाता था, जिसकी वजह से मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम, लड़कियों की संख्या तो कम ही होने लगी थी, है ना। तो उस सिचुएशन में क्या किया गया, सरकार ने इसको भी बैन कर दिया कि जो बच्चे का लिंग निर्धारण करेगा और जो करवाएगा दोनों अपराधी होगा। क्यों ऐसा? क्योंकि देखिए इससे फीमेल गर्ल का मतलब कि गर्ल चाइल्ड भैया जन्म लेने से पहले ही उसका मतलब मृत्यु के बारे में, हत्या के बारे में सोच रहे हैं, तो एक तरह से एक भ्रूण हत्या, हत्या तो कोई भी हत्या होता है ना, crime is crime and supporting of crime is also crime, ध्यान रखिएगा। तो उस सिचुएशन के अंदर है ना, भारत सरकार ने इसको 100% बंद कर दिया है कि कहीं भी बच्चे मतलब कोई भी डॉक्टर के रिपोर्ट में ये नहीं लिखा हुआ रहेगा कि आपका बच्चा लड़का है या लड़की है। पेट के अंदर जन्म लेने के बाद देखिए ना, खुशियाँ मनाइए, मिठाइयाँ बांटिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ जन्म लेने से पहले नहीं बताएंगे। इसीलिए आप लोग अगर अस्पताल जाते होंगे, है ना, हॉस्पिटल्स जाते होंगे, तो वहाँ पर आप देखते होंगे कि लिखा हुआ हमारे यहाँ बच्चे का लिंग निर्धारण नहीं किया जाता है।
ठीक ना। तो ये सब चीज़ें लिख के वो रखते हैं, है ना। और ऐसा डॉक्टर अगर कोई पकड़ा जाता है जो ऐसा करता है तो उसको कड़ी से कड़ी सज़ा होती है, तो ध्यान रखिएगा। इस प्रोसेस को कहते हैं Amniocentesis. Amniocentesis में क्या किया जाता है, वो जो बच्चा रहता है उसके चारों ओर कुछ फ्लूइड रहता है, फ्लूइड मतलब लिक्विड रहता है, उस लिक्विड को एक इंजेक्शन की सहायता से निकाला जाता है। और अगर मेल चाइल्ड रहेगा तो उसमें वाई क्रोमोसोम होगा, अगर फीमेल चाइल्ड होगा तो उसमें एक्स क्रोमोसोम होगा। तो इस चीज़ को देख के पता किया जा सकता है, ठीक ना। तो ध्यान रखिएगा। आज हमने दो टॉपिक को डिस्कस किया, पहला था MTP, दूसरा था Amniocentesis. तो आज के वीडियो में हम इतना ही विदा लेते हैं आपसे। आप सभी लोग खुश रहे, हैप्पी रहे, और हम आपसे जल्दी मिलेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो के दौरान। तब तक thank you, bye bye, take care.